आज हम लोग बात करेंगे केला मतलब बनाना का हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में। आप लोग तो एक कहावत सुने ही होंगे कि हर दिन अगर हम लोग एक सेब खाते हैं तो ये हम लोग को डॉक्टर से दूर रखने में बहुत मदद करता है। सेम उसके ही जैसा अगर हर दिन हम लोग एक बनाना खाते हैं, उसके अंदर बहुत सारा energy, calorie, minerals and vitamins रहता है, जो कि हम लोग को बहुत हेल्थी रखता है दिन भर के लिए। मैं यहाँ पे एक डायग्राम अटैच कर रहा हूँ जिसको देखने से आप बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकते हो, समझ सकते हो कि इसके अंदर क्या-क्या न्यूट्रिएंट्स होता है जो कि हम लोग का हेल्थ के लिए बहुत ही लाभदायक है। I am keeping my mouth close for few seconds, just have a look on the diagram. आशा करते हैं कि आपको ये डायग्राम देखने के बाद बहुत अच्छे से समझ में आ गया कि कितना सारा न्यूट्रिएंट्स एक बनाना के अंदर रहता है। तो चलिए आज इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं कि केला खाने से हम लोगों को क्या-क्या फायदा मिलता है। मेन वीडियो में घुसने से पहले मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर अभी तक आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए, just go ahead and subscribe my channel. तो चलिए ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए जाते हैं टू द पॉइंट. ऐसा बहुत सारा अफवाह है कि केला खाने से आदमी लोग मोटा हो जाता है। मैं भी ऐसा बात पहले सुना, जो कि एब्सोल्युटली गलत बात है। केला खाने से दोस्तों कभी भी कोई भी मोटा नहीं होता है। एक मीडियम साइज केले में 110 से 120 ग्राम तकरीबन अप्रोक्सीमेटली कैलोरीज रहता है, जिसमें फैट का अनुपात बहुत ही कम रहता है। और एक बहुत ही जरूरी बात कि केले के अंदर फाइबर और तीन तरह का शुगर रहता है, जो कि हम लोगों को एनर्जाइज करने में बहुत मदद करता है। ये जो तीन तरह का शुगर बनाना के अंदर रहता है वो है सुक्रोज, फ्रक्टोज एंड ग्लूकोज। एक रिसर्च के थ्रू पता चला कि तकरीबन डेढ़ घंटा का वर्कआउट सेशन में जितना एनर्जी आपको चाहिए वो आपको दो केले से मिल जाता है। और भी बहुत सारा दूसरा न्यूट्रिएंट्स जैसे कि vitamins, magnesium, proteins, iron, dietary fibres इसके अंदर से काफी मात्रा में पाया जाता है। आप क्या डिप्रेशन में हो, आपका मन बहुत खराब है, आपको कुछ करने का इच्छा नहीं हो रहा है, तो ऐसा टाइम में आप केला खाइए। इसके अंदर एक ऐसा प्रोटीन रहता है जो कि आपका स्नायु को तुरंत रिलैक्स करता है और आपको बहुत सारा एनर्जी प्रदान करता है। केले के अंदर मैग्नीशियम रहता है और ये मैग्नीशियम हम लोग का शरीर के अंदर जो कोलेस्टेरॉल का लेवल है उसको बैलेंस करने में बहुत मदद करता है। दोस्तों एनीमिया पेशेंट्स के लिए केला एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल फॉलो करता है, क्योंकि मैं पहले ही बोल चुका हूं कि केले में आयरन रहता है जो कि रेड ब्लड सेल, इसका मतलब हमारा खून के अंदर जो हीमोग्लोबिन सेल होता है उसको बनाने में एक मुख्य भूमिका पालन करता है। कॉन्स्टिपेशन का रोगियों के लिए भी ये बहुत ही लाभदायक है, क्योंकि इसके अंदर भरपूर अमाउंट फाइबर रहता है जो कि आपको कॉन्स्टिपेशन से बहुत जल्दी राहत दिलाता है। खाना खाने के बाद केला खाने से आपका बदहजमी का जो भी प्रॉब्लम रहता है वो खत्म हो जाता है।